गुज़राट सरकार ने विधान सबाश सत्र में एक ऐसा निर्ने लिया जिस से गुज़राट के हजारों रेस्टरोस को फाइदा होगा इस निर्ने से ना सिर्फ राज्यु में नए रेस्टरोस खुलेंगे बलकि रोजगार के साथ टूरिज्म को भी बढ़ावा मिलेगा गुजरात में रेस्ट्रेंट मालेख खुश है दरसल गुजरात सरकार ने साफ कर दिया है कि अब रेस्ट्रेंट ओनर्स को हर साल पुलिस की मंजूरी नहीं लेनी पड़ेगी अब तक नियम था कि ऐसे रेस्ट्रेंट को पुलिस का रेजिस्ट्रेशन हर साल लेना पड़ता भले ही वो दशकों पुराना क्यों ना हो लेकिन अब गुज्रास सरकार ने टुरिज्म इंडस्ट्री पर इस नियम का नेगिटिव इंपक्ट देखा तो इसे बदलने का एलान किया अब हर साल रेस्ट्रेंट ओनर्स को पुलिस की इजाजत लेने की जरूरत नहीं है पहले था कि मैं दो साल में या तीन साल में चार साल में रिम्नियूल था और लाइसंस लेने की जो प्रोसीजर थी तो वो फॉलो करने पड़ दी थी जो अभी गुज्रास सरकार ने अमारे एस्ट्रेंट की रजुवास से उसको रद किया हुआ है वो रेस्ट्रेंट वालों को यह बहुत अच्छी बात है और उनको एक जफा में से मुक्ती मिलेगी राजसान और महराश्ट में रेस्ट्रेंट को पुलिस रेजिस्ट्रेशन नहीं लेना पड़ता गुज्रात की तुलना में इन दोनों राज्जियों में टूरिज्म काफी अच्छा है अब गुज्रा गुज्रात में कुल साथ हजार रेस्ट्रेंट्स हैं कुल नौ लाक लोगों को रेस्ट्रेंट से सीधा रोजगार मिलता है सालाना 30,000 से 40,000 का रेस्ट्रेंट का कारुबार है सालाना 15% के हिसाब से रेस्ट्रेंट आगे बढ़ रहे हैं हर साल 1500 नए रेस्ट्रेंट्स खुल रहे हैं देर से ही सही लेकिन गुजरात सरकार को ये ऐसास हुआ कि अगर टूरिजम को बढ़ावा देना है तो नए रेस्ट्रेंट खुलना काफी आवसक है इस अच्छे निने के बाद नाकेवल टूरिजम में बढ़ावा होगा लेकिन रेस्ट्रेंट के जरिए रोजगार भी बढ़ेगा केतन जूसी जी मीडिया अहम्दाबाद